Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपके youtube channel पे copyright strike है या नहीं। मेरा नाम है vardankur and it's show time. बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि हम YouTube में आ, किस तरीके से चेक करें कि हमारे वीडियोस पे copyright strike है या नहीं है, तो वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उसके पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो do not forget to like and subscribe और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस के बारे में भी आपको मालूम पड़ता रहे। हम इस चैनल पे यूट्यूब ग्रोथ के बारे में काफ़ी बात करते हैं, तो दूसरी वीडियोस भी ज़रूर चेक कीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। Alright, so let's jump on to the phone. हम सीधा दिखा रहे हैं आपको कि किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। So here we go. So हम सबसे पहले जाएंगे गूगल पे, आप वहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं अपनी वेबसाइट जो कि है youtube dot com. हम इस साइट पे जाएंगे और आ, मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप डेफिनेटली लॉग्ड इन होंगे अपने यूट्यूब अकाउंट में। सो आप वहाँ पे जा सकते हैं, आप अपने लोगो पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको creater studio दिखाई देगा, आप उस बटन पे क्लिक कीजिए, आपके सामने creater studio open हो जाएगा। और जब ये ऐसा ओपन होगा तो देयर आर टू वेज, दो अलग-अलग तरीके हैं जिससे आप चेक कर सकते हैं कि आपकी वीडियो पे copyright strike है या नहीं है। तो मैं आपको पहला तरीका बताता हूँ। आप लेफ्ट हैंड साइड पर स्क्रीन पर अगर आप देखेंगे तो आपको एक कॉपीराइट यानी कि सी का ऑप्शन दिखाई देगा, क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको एक छोटी सी बिल्ली दिखाई देगी। <laughs> ऑलराइट, सो यहाँ पे you can see कि यहाँ पे एक छोटा सा नेक्स्ट ऑप्शन है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो खुद ही फिल्टर करके ये दिखा देगा। मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ, मोबाइल वर्जन में ही दिखाता हूँ, ये डेस्कटॉप साइट वर्जन है। Do not forget to turn this on कि ये डेस्कटॉप साइट है। आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि ये सारी वीडियोस हैं जिस पे कॉपीराइट क्लेम लगा हुआ है और ये फिल्टर ये दिखा रहा है। ऑलराइट, सो सबसे पहली चीज़ तो है कि आप इस तरीके से अपना copyright strike check कर सकते हैं। दूसरा तरीका देखते हैं, हम वापस जाएंगे। दूसरे तरीके में भी आपको बिल्कुल सेम करना है, लेकिन थोड़ा सा प्रोसेस अलग हो जाएगा। हम अपने आइकन पे क्लिक करेंगे, creater studio पे क्लिक करेंगे, बट इस बार लेफ्ट हैंड साइड में जो हमारे पास ऑप्शंस आ रहे हैं तो उसमें हम जाएंगे अपने वीडियोस वाले सेक्शन में। जैसे ही आप अपने वीडियोस वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि आपकी सारी वीडियो की लिस्ट यहाँ पे होगी। आ, मैं इसको वर्टिकल स्क्रॉल करके दिखाता हूँ। सारी वीडियोस की लिस्ट आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दिख जाएगी और आपको दिखेगा एक छोटा सा फिल्टर का ऑप्शन। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेकंड ऑप्शन है कॉपीराइट क्लेम्स का। तो कॉपीराइट क्लेम्स पे आप हिट करेंगे, जैसे ही आप हिट करेंगे अगेन आपको वही सारी वीडियोस फिल्टर होकर दिखाई दे जाएंगी जिस पे copyright strike लगा हुआ है। So this is how we check हमारा copyright strike.
सो आई होप कि आपको ये मेथड समझ में आ गया होगा। बहुत ही आसान है, अपने फ़ोन पे भी कर सकते हैं, आप डेस्कटॉप वर्जन में भी कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको हमेशा मालूम पड़ता रहेगा कि कॉपीराइट स्ट्राइक आई है या नहीं आई है। वेल, इसके तरीके भी होते हैं, कॉपीराइट स्ट्राइक भी अलग-अलग किस्म से सॉल्व किया जा सकता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि कॉपीराइट स्ट्राइक को कैसे सॉल्व करना है तो नीचे कॉमेंट में बताइए और हम आपके लिए लेकर के आएंगे अगली वीडियो। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और आपका प्रॉब्लम हो सकता है सॉल्व हो गया हो कि किस तरीके से कॉपीराइट स्ट्राइक चेक करते हैं। सो, अगर आप यूट्यूब से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे और भी वीडियोस हैं, सो उसको ज़रूर देखिए और बताइए आपको कैसा लगा। आ, शेयर ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगेन, और नोटिफिकेशन बेल तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। So that's it for today my friend, हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।